हेलो दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल यूके Tutorial में। आज हम पढ़ेंगे दोस्तों झारखंड की परिवहन प्रणाली और इसे संबंधित ऑब्जेक्टिव को सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है कि आर्थिक समीक्षा 2018-19 के अनुसार झारखंड राज्य में कुल राष्ट्रीय राजमार्ग की संख्या है। तो झारखंड राज्य में कुल राष्ट्रीय राजमार्ग की संख्या अब तैंतीस हो गई है दोस्तों। और यहाँ पर अगर देखें दोस्तों कि सबसे अगर लंबी ने पूछेगा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सी है, तो एन एच जो है दोस्तों आप नेशनल हाईवे थर्टी थ्री ये सबसे लंबी है, जिसकी लंबाई झारखंड में कितनी है तो तीन सौ तैंतीस दशमलव पाँच किलोमीटर। यानी कि आप यहाँ पे याद रखिएगा कि संख्या कितनी तैंतीस, सबसे लंबी नेशनल हाईवे तो तैंतीस, और इनकी लंबाई कितनी है झारखंड में तो तीन सौ तैंतीस दशमलव तीन किलोमीटर। यानी कि यहाँ पर तीन क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। तो आप यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूज होइएगा दोस्तों, इसलिए हम ये तीनों चीज़ों को बता दे रहे हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। आर्थिक समीक्षा 2018-19 के अनुसार झारखंड राज्य में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई है। तो यहाँ पर जो लंबाई वाली संख्या है दोस्तों वो स्टेट हाईवे की है या नेशनल हाईवे की है। तो यहाँ पर बहुत कंट्रोवर्सी है बुक में और गूगल में भी अच्छे से नहीं दे रहा है। तो आप इसको देख करके कमेंट करके बताइएगा मेरे को, और इसको लिए आप लोग के लिए छोड़ते हैं होमवर्क। तो आपका ये नंबर क्वेश्चन होमवर्क रहेगा, स्टेट हाईवे और नेशनल हाईवे की जो दूरी है वो दोनों क्वेश्चन। अगला प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड राज्य का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। तो झारखंड राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग है दोस्तों, आप लोग को भी याद होगा कि एन एच थर्टी थ्री जो है दोस्तों सबसे लंबा है, नेशनल हाईवे थर्टी थ्री, जिसकी लंबाई तीन सौ तैंतीस दशमलव पाँच किलोमीटर है। तो इस यहाँ पर आप याद रखिएगा इसको। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय राजमार्ग थर्टी थ्री झारखंड राज्य में कितने जिलों से होकर गुजरता है? तो ये देखिए दोस्तों, तो झारखंड राज्य के छः जिलों से गुजरता है, इसका आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। आप छः जिला के नाम याद रख सकते हैं दोस्तों, और ऐसे पूछेगा नहीं, अगर याद करना चाहते तो याद रखते हैं हजारीबाग, रामगढ़, खूंटी, रांची, सरायकेला, खरसावां। इस तरह से आप याद करना चाहेंगे तो कर सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि आर्थिक समीक्षा 2018-19 के अनुसार झारखंड राज्य में राजकीय राजमार्गों की लंबाई है। तो ये स्टेट हाईवे की लंबाई पूछ रहा है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन भी आपके लिए वर्क में रहेगा। आप इसको देखिएगा, नया डेटा आएगा तो आप इसको अपडेट कर लीजिएगा। यहाँ पर बुक में थोड़ा गलत दिया हुआ है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड राज्य का सबसे लंबा राजकीय राजमार्ग है, और सबसे लंबा राजकीय राजमार्ग पूछ रहा है दोस्तों, तो इसका हो जाएगा कि एस एच स्टेट हाईवे जो चौबीस है वो सबसे लंबा है, तो यहाँ पर इसका आंसर ए हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि रांची स्थित हवाई अड्डा का नाम क्या है? तो आपको अच्छे से याद होगा दोस्तों कि रांची जो हवाई अड्डा है बिरसा मुंडा हवाई अड्डा, बिरसा मुंडा के नाम पर ही हवाई अड्डा का नाम रखा गया, तो इसका आंसर यहाँ पर ये हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग केवल झारखंड में ही विस्तारित है? तो यहाँ पर देखिए दोस्तों कि एन एच जो थर्टी थ्री है, इसके अलावा एन एच हंड्रेड, ये दोनों जो है वो झारखंड में ही विस्तारित है, तो इसका आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि एशिया तथा सुदूर पूर्व आर्थिक सहयोग के द्वारा प्रस्तावित अंतर्राष्ट्रीय राजमार्ग का झारखंड के किस स्थान से गुजरने का प्रस्ताव है? तो झारखंड के बरही से गुजरने का प्रस्ताव है दोस्तों, तो इसका आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि झारखंड से संबंधित एक प्रमुख रेलवे जोन पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय है दोस्तों हाजीपुर में। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पूर्व ऐसे अगर देखें, अगर उत्तर दक्षिण पूर्व से, तो जो पूर्व मध्य रेलवे जो है दोस्तों इसका मुख्यालय कहाँ है? हाजीपुर। और वही पूर्व रेलवे का मुख्यालय बोले तो कोलकाता में है। अगला प्रश्न दोस्तों कि झारखंड के संबंधित एक प्रमुख रेलवे दक्षिण पूर्व रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक हो गया था दोस्तों, तो दक्षिण पूर्व रेलवे का मुख्यालय अगर देखें दोस्तों तो कोलकाता है। यहाँ पर पूर्व नहीं बोलेंगे बल्कि दक्षिण पूर्व बोलेंगे। तो दक्षिण पूर्व रेलवे का मुख्यालय जो है दोस्तों वो कहाँ पर है? तो कोलकाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा रेलवे मंडल झारखंड राज्य में है? तो धनबाद, चक्रधरपुर और रांची, ये तीनों रेलवे मंडल जो है दोस्तों झारखंड में है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि धनबाद रेलवे मंडल किस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है? तो धनबाद रेलवे मंडल जो है दोस्तों पूर्व मध्य रेलवे के अंतर्गत आता है, तो इसका आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड राज्य का रांची रेलवे मंडल निम्न में से किस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है? तो आप लोग रांची देखिए स्टेशन पर गए होंगे तो वहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों दक्षिण पूर्व रेलवे, तो इसको यहाँ पर आप इजी से बना सकते हैं। तो इसका आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों कि झारखंड का चक्रधरपुर रेलवे मंडल निम्न में से किस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है?
तो झारखंड का जो चक्रधरपुर रेलवे स्टेशन है दोस्तों, ये आता है आपका दक्षिण पूर्व रेलवे के अंतर्गत। तो यहाँ पर इसका आंसर ये हो जाएगा। अगला प्रश्न है, झारखंड की निम्न में से किस स्थान पर कंटेनर टर्मिनल का डिपो स्थित है? तो कंटेनर टर्मिनल का डिपो स्थित है दोस्तों जमशेदपुर में। अगला प्रश्न दोस्तों कि झारखंड निम्न में से किस स्थान पर केंद्रीय रेलवे विद्युतीकरण संगठन की शाखा स्थित है? केंद्रीय रेलवे विद्युतीकरण की संगठन की शाखा रांची में स्थित है दोस्तों। तो इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न दोस्तों कि झारखंड में सर्वप्रथम किस स्थान पर हवाई अड्डा का निर्माण किया गया था? तो आपको पता होगा दोस्तों कि सर्वप्रथम रांची में स्थापित किया गया था उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में, जो बिरसा मुंडा हवाई अड्डा के नाम से। अगला प्रश्न दोस्तों कि रांची में स्थित हवाई अड्डा का नाम क्या है? तो ये हवाई अड्डा का नाम है दोस्तों बिरसा मुंडा हवाई अड्डा। रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों कि रांची में किस वर्ष हवाई अड्डा का निर्माण किया गया था? तो रांची में 1941 ईस्वी में हवाई अड्डा का निर्माण किया गया था। तो इसका आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। और जो स्टेट हाईवे और नेशनल हाईवे की जो संख्या है दोस्तों, उसको आप देख करके अपडेट कर लीजिएगा, क्योंकि जहाँ पर नेशनल हाईवे की बात होती है तो वहाँ पर इकतीस सौ चौरासी किलोमीटर दिखा रहा है और जो ये आपका है चौवन सौ आसपास किलोमीटर स्टेट हाईवे दिखा रहा है। तो दोनों को देख करके अब अच्छे से दो चार बुक से मिला करके आप इसको अपडेट कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, या नया डेटा कहीं से मिले तो उसको देख लीजिएगा। थैंक यू दोस्तों। और थोड़ा यही बोलूँगा दोस्तों कि अपने दोस्तों को बताएं, थोड़ा सब्सक्राइब करें दोस्तों, अगर नए होंगे तो, और पुराने होंगे तो दोस्तों से सब्सक्राइब करा दीजिए। बाकी थैंक यू दोस्तों।